नमस्कार, आप देख रहे हैं AZAD AWAZ और मैं हूँ आरिस खान। चलिए आज हमारे साथ हैं अंशु बुधोलिया जी, कांग्रेस से जिला अध्यक्ष और बुंदेलखंड से जिला प्रभारी। नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, आजकल जो चुनाव का माहौल है उसके बारे में कुछ बताइए हमें।
देखिए, ऐसा है, चुनाव जो प्रक्रिया है वो हमेशा की तरह फिर से जो है इस बार आ गई है और बिगुल बज चुका है। और रही बात जो स्पेशल इस बार जो चुनाव का रहेगा वो रवैया कुछ जनता जो परिवर्तन लाने वाली है, इस बार हंड्रेड परसेंट परिवर्तन होने वाला है। झूठ और फरेब की सरकार बदलेगी। इस बार जनता खुद अपने बहुमत से अपनी सरकार बनाएगी। काफ़ी बार क्या हुआ है कि जनता को सरकार और पार्टी के आधार पर जो है जनता ने वोट दिए हैं। इस बार जनता अपने विकास और अपनी जो देश की प्रगति है, प्रदेश की प्रगति है, उस पर वोट करेगी। यहाँ तक कि जो पिछली बार देखा होगा आपने दल पे और नाम पे वोट दिए गए थे कि इस बार जो है वोट और दल के नाम पे वोट नहीं करेगी जनता। इस बार विकास और प्रगति के नाम पर वोट करेगी। और इस बार जो हमारी प्रियंका दीदी जो विकास की नीति लेके आई हैं, जो बुक लेके आई हैं, उस आधार पे जैसे कि मान लीजिए महिलाओं की सुरक्षा को लेके, महिलाओं की योग्यता को लेके, महिलाओं के लिए फोर्टी परसेंट टिकट को लेके, और अभी आपने ये भी सुना होगा कि ट्वेंटी फाइव परसेंट, देखिए आपने देखा होगा कि काफ़ी उत्तर प्रदेश के अंदर थाना प्रभारी ज़्यादा से ज़्यादा जेंट्स हैं, लेकिन हमारी प्रियंका दीदी ने ये कहा है कि हमारी सरकार बनने पे ट्वेंटी फाइव परसेंट महिलाएँ थाना प्रभारी होंगी। इसके होने से क्या होगा कि एक जो महिलाओं को सुरक्षा को लेके कई बार सवाल उठते हैं और हम देखते हैं कि महिलाओं के साथ जो अत्याचार हो रहा है वो अत्याचार कहीं ना कहीं कम होगा और महिलाओं की बात रखने के लिए महिला इंस्पेक्टर होगी तो कहीं ना कहीं महिला असुरक्षित अपने आप को महसूस नहीं करेंगी। दूसरा, आपको ये भी बता दूँ कि जैसे उन्नति की बात है प्रदेश की, किसानों को लेके या फिर रोज़गार को लेके, काफ़ी हद तक हमारी सरकार उसको संभालने का काम करेगी। जैसे का, काफ़ी टाइम पहले जो हमारी सरकार रही है, केंद्र में रही है और प्रदेशों में है, वो भी कर रही है और उत्तर प्रदेश में भी अच्छा काम करने का कार्य करेंगे।
देखा जा रहा है आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। इमरान मसूद जी का हमने सुना और चरणजीत सिंह चन्नी जो पंजाब के मुख्यमंत्री हैं और उन उन पर भी आरोप लगाए गए हैं, उनको आप किस तरह देखते हैं इस चुनाव के नज़रिए से?
देखिए, आरोप लगाना तो देखो ये तो प्रोपोगंडा होता है किसी दल का, और भारतीय जनता पार्टी झूठ और फरेब के नाम पर ही अपना जो है प्रोपोगंडा बनाती रही और फैलाती रही है हमेशा की तरह। आप देख लीजिए, सात साल में जनता की ये परिस्थिति और ये स्थिति कर दी है कि जनता खुद अपने मुँह से कहने लगी है कि इस बार जो है परिवर्तन का दौर है और परिवर्तन करेंगे। आप बात करते हैं आप पंजाब की, जैसे कि आप बता रहे हैं कि जो चन्नी जी के ऊपर जो हमारे मुख्यमंत्री हैं पंजाब के, उनके ऊपर जो आरोप लगाया है, आरोप लगाना उनका ये अभी तक वो सिद्ध नहीं कर पाए हैं कि किस बेस पे आपने आरोप लगाया है। आप कहते हैं सुरक्षा को लेके, आप सुरक्षा किस बात की सुरक्षा की बात करते हैं? दस हज़ार पुलिसकर्मियों की जो बात हुई थी, हमारे यहाँ जो दस हज़ार की बात हुई थी पंजाब में, वो चन्नी जी ने पूरा जो है व्यवस्थित किया था। आपने कहा था कि मैं बाय रोड इस तरीके से आऊँगा, वहाँ पे व्यवस्थाएँ थी, जहाँ पे आपको पता था कि किसान यहाँ पे हमें रोकने वाला है। किसानों ने आपको पहले ही बता दिया था कि हम आपका विरोध करेंगे। जब आपको पता है तो आप उस रोड पे क्यों गए थे? वो आपको ये भी पता है कि जिस घर पे हम जा रहे हैं वहाँ पे हमारे सदस्य हैं नहीं। ज़बरदस्ती से कहीं जाने की आप कोशिश कर रहे हो जहाँ पे आपका एक आदमी नहीं है, तो आपने सुरक्षा के नाम पे सिर्फ और सिर्फ एक प्रोपोगंडा बनाया, एक बहाना लिया है। ऐसा कोई सरकार का नियति नहीं थी या ना हमारी सरकार इस तरीके से झूठ और फरेब का या इस तरीके से किसी का अपमान करने का कोई हमारे चाहे हमारे जो है चन्नी जी हों या हमारे प्रदेश में जहाँ भी हमारी कांग्रेस की जो है सरकार है, हम लोगों का ऐसा कोई नियति नहीं है, ना ही हम ऐसी कोई छोटी सोच रखते हैं। हम लोग कोऑपरेट करते हैं। हम लोग हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, भले नरेंद्र मोदी जी अपने आधार पे, व्यक्तिगत आधार पे कुछ भी कहें, लेकिन हमारे जो है सरकार में जितने भी हमारे मुख्यमंत्री हैं प्रदेशों में, सभी को प्रधानमंत्री की वरीयता पहले दी जाती है और देश का प्रधानमंत्री है, हम सम्मान करते हैं उसका। और हम सुरक्षा से लेके और हर चीज़, और एक दूसरी बात और भी है कि आपने देखा होगा और ये सब चीज़ें सभी जानते हैं कि ये पीएम की जो सुरक्षा होती है वो एसपीजी के हैंडओवर होती है। एसपीजी के हिसाब से आप चलना नहीं चाहते, कहीं भी आप व्यक्तिगत रूप दस मिनट के अंदर आप व्यक्तिगत जो है अपना रूट बना देते हैं, तो दस दस मिनट के अंदर एक पीएम की व्यवस्था करना कैसे मुमकिन हो सकता है, आप भी समझ सकते हैं। ये तो एक झूठ है। वहाँ पे कुर्सियाँ खाली थी, स्टेज पे कोई था नहीं, लोग आ नहीं रहे थे, तो उन्होंने सुरक्षा के नाम पे सिर्फ एक बहाना लिया है और कोई नहीं है इस, इसका जो है आधार।
अभी देखा गया है कि अखिलेश जी झांसी आके गए और योगी जी और प्रधानमंत्री स्वयं खुद आके गए, लेकिन कांग्रेस का कोई बड़ा चेहरा यहाँ आता दिखाई नहीं दिया और उसके क्या कारण हो सकते?
देखिए, ऐसा है कि आपने कहा भी प्रधानमंत्री जी आके गए हैं किले पे, इससे पहले आपने ये भी आपको सुनाई पड़ा होगा कि इससे पहले जब उनकी तैयारी चल रही थी उसके पहले प्रियंका दीदी आ चुकी हैं झांसी में। आपको संज्ञान में नहीं है, मैं बता देता हूँ कि प्रधानमंत्री के पाँच पाँच दिन पहले ही अब प्रचार प्रसार की मैं बता दूं, प्रचार प्रसार के लिए ऐसा है कि झांसी में अभी महोबा में आई थी, उसके बाद झांसी में उन्होंने ये देखा है कि झांसी के लोग खुद ही इतना कोऑपरेट कर रहे हैं, खुद ही इतना ज़्यादा साथ दे रहे हैं।
प्रचार की बात करो।
अभी आपने देखा होगा मैराथन का कार्यक्रम हमारा, उसको देखते हुए भाजपा वालों की साँसें फूल गई कि हमारी दीदी अभी आई नहीं है, जब ये स्थिति है और दीदी आएँगी तो क्या स्थिति होगी। तो दीदी का जो सपोर्ट है यहाँ पे, जो मणिकर्णिका है हमारी, जो बहनें हैं हमारी, वो इतना सपोर्ट कर रही हैं कि हमें और दीदी को ये लगता है कि झांसी में एक प्रियंका नहीं है, कई प्रियंका हैं और प्रियंका दीदी के सपोर्ट के लिए ऐसे कई प्रियंका खड़ी हैं यहाँ पे, जिसको दीदी से आने के लिए अभी आने वाला समय अभी काफ़ी टाइम है और आने वाले समय में दीदी आएंगी और अपनी बहनों से, भाइयों से और अपनी पूरी जनता से झांसी के रूबरू होंगी, मिलेंगी और अपनी बात भी रखेंगी और जो बात जनता रखेगी उनका कहीं ना कहीं बात रखेंगी उनकी।
बत्तीस साल से जो कांग्रेस वनवास पे चल रही है उत्तर प्रदेश में, क्या लगता है इस साल वनवास ख़त्म होगा?
हंड्रेड परसेंट वनवास आप जो कह रहे हो उसको वनवास नहीं कहते हैं। देखिए ऐसा है कि कुछ चीज़ें लोग नहीं समझ पाते हैं। अभी क्या है कि आज से पहले की जो परिस्थितियाँ थीं उनको देखते हुए आज की परिस्थिति उससे बहुत अलग है और आज का जो दौर है वो हंड्रेड परसेंट इस बार हम बहुमत, अपनी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने वाले हैं। और इस बार अभी तक जो नर की सरकारें बनी है, इस बार नारी की सरकार बनेगी। आप देखते जाइए, आने वाला समय आपको, आपके सामने और हमारे भी सामने है।
चलिए धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए the AZAD AWAZ.